Bilaspur आकर आज मुझे काफी खुशी हो रही है। बैठा था और मुझे ये रिमोट कंट्रोल दिया गया और कहा कि देखिए इसका, इस पे आप इसका बटन दबाइए, और जैसे ही हमने बटन दबाया तो हजारों करोड़ रुपए सीधे छत्तीसगढ़ के गरीब जनता के बैंक अकाउंट में गए। ग्रामीण आवास न्याय योजना में तकरीबन पचास हजार लोगों को एक दो सेकंड में बैंक अकाउंट में पैसा मिला। पीएम आवास योजना में जो हिंदुस्तान की सरकार की जिम्मेदारी है, उसमें अभी हिंदुस्तान की सरकार ने जो छत्तीसगढ़ को पैसा देना था वो नहीं दिया है, और सात लाख लोगों को जो आवास दिल्ली की सरकार के पैसे से मिलना था वो नहीं मिला। उनके लिए भी आज छत्तीसगढ़ की सरकार पैसा दे रही है। बहुत बार छत्तीसगढ़ की सरकार ने दिल्ली की सरकार से रिक्वेस्ट किया, आपकी जो जिम्मेदारी है उसे आप पूरा कीजिए, मगर दिल्ली की सरकार अपनी जिम्मेदारी नहीं निभाती है। आज तकरीबन बारह सौ करोड़ रुपए रिमोट कंट्रोल से आपके खाते में गया है, और अगले पांच साल के अंदर छत्तीसगढ़ की सरकार नौ हजार पांच सौ रुपए, पांच सौ करोड़ रुपए ऐसे रिमोट कंट्रोल से आपके खातों में डालने जा रही है। हमने चुनाव में आपसे दो तीन वायदे किए थे, छोटे वायदे नहीं थे, छत्तीसगढ़ को बदलने वाले Chhattisgarh की नींव को मजबूत करने वाले वायदे थे। किसानों का कर्जा माफ, बिजली बिल हाफ और दो हजार पांच सौ रुपए प्रति क्विंटल धान के लिए हमने ये वायदे किए। और देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने कहा कि Congress पार्टी इन वायदों को पूरा नहीं कर सकती है। सच्चाई आपके सामने है। हमने जो वायदे किए थे हमने उनको पूरा किया। किसान न्याय योजना में इक्कीस हजार करोड़ रुपए हमने छत्तीसगढ़ के किसानों को इनपुट सब्सिडी के माध्यम से दिया। जिन किसानों के पास जमीन नहीं थी उनको भी हम नहीं भूले, उनको सात हजार रुपए प्रति साल Congress पार्टी की सरकार ने छत्तीसगढ़ में दिया। आदिवासियों को एम एस पी फॉरेस्ट प्रोड्यूस के लिए और देश में सबसे बेहतर फॉरेस्ट राइट एक्ट का इंप्लीमेंटेशन छत्तीसगढ़ की सरकार ने किया। स्वास्थ्य में पांच लाख रुपए परिवार के लिए सत्तर लाख परिवारों को फायदा मिला। तीन सौ अस्सी अंग्रेजी के स्कूल खोले और बयालीस हजार वैकेंसियां भरी। एक दशमलव तीन लाख युवाओं को दो हजार पांच सौ रुपए महीना का दिया। यह आप जानते हो।
वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए news twenty four.